घर वालों के लाख मना करने के बाद भी दीपा ने गांव के ही दूसरी जाति के युवक Samarjit Singh से शादी कर लिया।
आप उसे गिरफ्तार कर लीजिए वरना वह फरार हो जाएगी। इतना कहकर वह शादी कर लिया।
पुलिस ने मौके की कार्रवाई कर लाश पोस्टमार्टम के लिए लाला लाजपत राय अस्पताल भेज दिया।
इसके बाद दीपा ने ऐसा क्या किया कि प्रेमी से पति बने Samarjit ने उसकी हत्या कर एडिशनल डीसीपी ने प्रियंका के मोबाइल क्या था पूरा
लाश जमीन में दफना कर उस पर आम का पेड़ लगा दिया। फोन की कॉल डिटेल्स निकलवाई। मामला, क्यों हुई थी दीपा की हत्या, आइए जानते हैं सब कुछ विस्तार से इस वीडियो में। नमस्कार मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं विवेक कुमार Crime Ki Kahani के नए एपिसोड में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। कहानी में आगे बढ़ने से पहले कृपया Crime Ki Kahani चैनल को Subscribe कर बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। Samarjit Singh करीब एक साल बाद दिल्ली से अपने भाइयों अरविंद और धर्मेंद्र के साथ गांव धनजई लौटा तो मोहल्ले वालों ने उसमें कई बदलाव देखे। उसके पहनावे और बातचीत में काफी अंतर आ चुका था। उसका बातचीत का तरीका गांव वालों से एकदम अलग था। इससे गांव वाले समझ गए कि दिल्ली में उसका काम ठीक ठाक चल रहा है। धनजई गांव उत्तर प्रदेश के जिला सुल्तानपुर के थाना कुंडेभार में पड़ता है। देखने से ही लग रहा था कि Samarjit की हालत अब पहले से अच्छी हो गई है, लेकिन गांव वाले एक बात नहीं समझ पा रहे थे कि जब वह गांव से गया था तो गांव के ही रहने वाले राम सनेही की बेटी दीपा को भगा कर ले गया था, लेकिन उसके साथ दीपा दिखाई नहीं दे रही थी। दरअसल दीपा और Samarjit के बीच काफी दिनों से प्रेम संबंध चल रहा था, जिसके चलते वह और दीपा करीब एक साल पहले गांव से भाग गए थे। बाद में राम सनेही को पता लगा कि Samarjit दीपा के साथ दक्षिण पूर्वी दिल्ली के पुल प्रहलादपुर गांव में रह रहा है। गांव के ही लड़के के साथ बेटी के भाग जाने की बदनामी राम सनेही झेल रहा था। उसे जब पता लगा कि Samarjit के साथ दीपा नहीं आई है तो यह बात उसे कुछ अजीब सी लगी। बेटी को भगाकर ले जाने वाला Samarjit उसके लिए एक दुश्मन था। इसके बावजूद भी बेटी की ममता उसके दिल में जाग उठी। उसने Samarjit से बेटी के बारे में पूछ ही लिया। तब Samarjit ने बताया, वह तो करीब एक महीने पहले नाराज होकर दिल्ली से गांव चली आई थी। अब तुम्हें ही पता होगा कि वह कहाँ है। यह सुनकर रामसनेही चौंका। उसने कहा, यह तुम क्या कह रहे हो? वो यहाँ आई ही नहीं है। अब मुझे क्या पता वह कहाँ गई। आप अपनी रिश्तेदारियों वगैरह में देख लीजिए, क्या पता वहीं चली गई होगी। Samarjit की बात राम सनेही के गले नहीं उतरी। वह समझ नहीं पा रहा था कि Samarjit जो दीपा को कहीं देखने की बात कह रहा है, वह कहीं दूसरी जगह क्यों जाएगी। फिर भी उसका मन नहीं माना।
उसने अपने रिश्तेदारों के यहाँ फोन करके दीपा के बारे में पता किया, लेकिन पता चला कि वह कहीं नहीं है। बात एक महीना पुरानी थी। ऐसे में वह बेटी को कहाँ ढूंढे, बेटी के बारे में सोच सोच कर उसकी चिंता बढ़ती जा रही थी। यह बात दिसंबर 2013 के आखिरी हफ्ते की थी। Samarjit के साथ उसके भाई अरविंद और धर्मेंद्र भी गांव आए थे। राम सनेही ने दोनों भाइयों से भी बेटी के बारे में पूछा, लेकिन उनसे भी उसे कोई ठोस जवाब नहीं मिला। दस ग्यारह दिन गांव में रहने के बाद Samarjit दिल्ली लौट गया। बेटी की कोई खैर खबर न मिलने से राम सनेही और उसकी पत्नी बहुत परेशान थे। वह जानते थे कि Samarjit दिल्ली के पुल प्रहलादपुर में रहता है। वहीं पर उनके गांव का एक आदमी और रहता था। उस आदमी के साथ जनवरी 2014 के पहले हफ्ते में राम सनेही भी पुल प्रहलादपुर आ गया। थोड़ी कोशिश के बाद उसे Samarjit का कमरा मिल गया। उसने वहां आसपास रहने वालों से बेटी दीपा का फोटो दिखाते हुए पूछा। लोगों ने बताया कि जिस दीपा नाम की लड़की की बात कर रहा है वह 22 दिसंबर 2013 तक तो Samarjit के साथ देखी गई थी, इसके बाद वह दिखाई नहीं दी है। Samarjit ने राम सनेही को बताया था, दीपा एक महीने पहले यानी नवंबर 2013 में नाराज होकर दिल्ली से चली गई थी, जबकि पुल प्रहलादपुर गांव के लोगों से पता चला था कि वह 22 दिसंबर 2013 तक Samarjit के साथ थी। इससे राम सनेही को शक हुआ कि Samarjit ने उससे जरूर झूठ बोला है। वह दीपा के बारे में जानता है कि वह इस समय कहाँ है। राम सनेही के मन में बेटी को लेकर कई तरह के ख्याल पैदा होने लगे। उसे इस बात का अंदेशा होने लगा कि कहीं इन लोगों ने बेटी के साथ कोई अनहोनी तो नहीं कर दिया। यही सब सोचते हुए वह 6 जनवरी 2014 को दोपहर के समय थाना पुल प्रहलादपुर पहुंचा और वहां मौजूद थाना प्रभारी धर्मदेव को बेटी के गायब होने की बात बताई। राम सनेही ने थाना प्रभारी को बेटी का हुलिया बताते हुए आरोप लगाया कि Samarjit और उसके भाइयों अरविंद व धर्मेंद्र ने अपने मामा नरेंद्र, राजेंद्र और वीरेंद्र के साथ बेटी को अगवा कर उसके साथ कोई अप्रिय घटना को अंजाम दे दिया है। थाना प्रभारी धर्मदेव ने उसी समय राम सनेही की तहरीर पर धारा तीन सौ पैंसठ चौंतीस के तहत रिपोर्ट दर्ज कराकर सूचना एसीपी जसवीर सिंह मलिक को दे दिया। मामला जवान लड़की के अपहरण का था, इसलिए एसीपी जसवीर सिंह मलिक ने थाना प्रभारी धर्मदेव के नेतृत्व में एक पुलिस टीम बनाई। टीम में inspector R S Naruka, sub inspector Kishore Kumar, Yudhvir Singh, head constable Shravan Kumar, Naeem Ahmad, Rakesh, constable Anuj Kumar Tomar, Dharm Singh आदि को शामिल किया गया।
उधर दिल्ली में रह रहे Samarjit और उसके भाइयों को जब पता चला कि दीपा का बाप रामस्नेही पुल प्रहलादपुर आया हुआ है तो तीनों भाई दिल्ली से फरार हो गए। पुलिस टीम जब उनके कमरे पर गई तो वहां उन तीनों में से कोई नहीं मिला। चूंकि तीनों आरोपी राम सनेही के गांव के ही रहने वाले थे, इसलिए पुलिस टीम राम सनेही को लेकर यूपी स्थित उसके गांव धनजई पहुंची। लेकिन घर पर Samarjit और उसके घर वालों में से कोई नहीं मिला। अब पुलिस को अंदेशा हो गया कि जरूर कोई ना कोई गड़बड़ है, जिसकी वजह से ये लोग फरार हैं। गांव के लोगों से बात करके पुलिस ने यह पता लगाया कि इनके रिश्तेदार वगैरह कहां-कहां रहते हैं, ताकि वहां जाकर आरोपियों को तलाशा जा सके। इससे पुलिस को पता चला कि सुल्तानपुर और फैजाबाद के कई गांवों में Samarjit के रिश्तेदार रहते हैं। उन रिश्तेदारों के यहां जाकर दिल्ली पुलिस ने दबिश दिया, लेकिन वे सब वहां भी नहीं मिले। दिल्ली पुलिस ने Samarjit के सभी रिश्तेदारों पर दबाव बनाया कि आरोपियों को जल्द से जल्द पुलिस के हवाले करें। उधर बेटी की चिंता में राम सनेही का बुरा हाल था। वह पुलिस से बार-बार बेटी को जल्द तलाशने की मांग कर रहा था। Samarjit या उसके भाइयों से पूछताछ करने के बाद ही दीपा के बारे में कोई जानकारी मिल सकती थी, इसलिए दिल्ली पुलिस की टीम अपने स्तर से ही आरोपियों को तलाशती रही। 9 जनवरी 2014 को पुलिस को सूचना मिली कि Samarjit सुल्तानपुर के ही गांव नगईपुर सामरी बाजार में रहने वाले अपने मामा के यहां आया हुआ है। खबर मिलते ही पुलिस नगईपुर गांव पहुंच गई। सूचना एकदम सही निकली। वहां पर Samarjit, उसके भाई अरविंद और धर्मेंद्र के अलावा उसका मामा नरेंद्र भी मिल गया। चूंकि दीपा Samarjit के साथ ही रह रही थी, इसलिए पुलिस ने सबसे पहले उसी से दीपा के बारे में पूछा। इस पर Samarjit ने बताया, सर, नवंबर 2013 में दीपा उससे लड़ झगड़कर दिल्ली से अपने गांव जाने को कहकर चली आई थी। इसके बाद वह कहाँ गई, इसकी उसे जानकारी नहीं है। लेकिन पुल प्रहलादपुर में जहां तुम लोग रहते थे, वहां जाकर हमने जांच की तो जानकारी मिली कि दीपा 23 दिसंबर 2013 को दिल्ली में ही तुम्हारे साथ थी। थाना प्रभारी धर्मदेव ने कहा तो Samarjit के चेहरे का रंग उड़ गया। थाना प्रभारी उसका हाव-भाव देखकर समझ गए कि यह झूठ बोल रहा है। उन्होंने रौबदार आवाज में उससे कहा, देखो, तुम हमसे झूठ बोलने की कोशिश मत करो। दीपा के साथ तुम लोगों ने जो कुछ भी किया है, हमें सब पता चल चुका है। वैसे एक बात बताऊं, सच्चाई उगलवाने के हमारे पास कई तरीके हैं, जिनके बारे में तुम जानते भी होगे। अब गनीमत इसी में है कि तुम सारी बात हमें खुद बता दो, वरना। इतना सुनते ही वह डर गया। वह समझ गया कि अगर सच नहीं बताया तो पुलिस बेरहमी से उसकी पिटाई करेगी। इसलिए वह सहम कर बोला, सर, हमने दीपा को मार दिया है।
थाना प्रभारी ने पूछा, उसकी लाश कहाँ है? सर, उसकी लाश बाग में दफन कर दी है, Samarjit ने कहा। तो पुलिस चारों आरोपियों के साथ उस बाग में पहुंची जहां उन्होंने दीपा की लाश दफन करने की बात कही थी। Samarjit के मामा नरेंद्र ने पुलिस को आम के बाग में वह जगह बता दिया, लेकिन उस जगह तो आम का पेड़ लगा हुआ था। नरेंद्र ने कहा कि लाश इसी पेड़ के नीचे है। उन लोगों की निशानदेही पर पुलिस ने वहां खुदाई कराई तो वास्तव में एक शाल में गठरी के रूप में बंधी एक महिला की लाश निकली। उस समय राम सनेही भी पुलिस के साथ था। लाश देखते ही वह रोते हुए बोला, साहब यही मेरी दीपा है, देखो ना इन्होंने मेरी बेटी का क्या हाल कर दिया। मुझे पहले ही इन लोगों पर शक हो रहा था। इनके खिलाफ आप सख्त से सख्त कार्रवाई कीजिए ताकि ये बच ना सकें। वहां खड़े गांव वालों ने तसल्ली देकर किसी तरह राम सनेही को चुप कराया। गांव वाले इस बात से हैरान थे कि Samarjit दीपा को बहुत प्यार करता था, जिसके कारण दोनों गांव से भाग गए थे। फिर Samarjit ने उसके साथ ऐसा क्यों किया? पुलिस ने लाश का मुआयना किया तो उसके गले पर कुछ निशान पाए गए। इससे अनुमान लगाया कि दीपा की हत्या गला घोंट कर की गई थी। मौके की जरूरी कार्रवाई निपटाने के बाद पुलिस ने लाश को पोस्टमार्टम के लिए सुल्तानपुर के पोस्टमार्टम हाउस भेज दिया और चारों अभियुक्तों को गिरफ्तार करके दिल्ली ले आई। थाना पुल प्रहलादपुर में Samarjit, अरविंद, धर्मेंद्र और इनके मामा नरेंद्र से जब पूछताछ की गई तो दीपा और Samarjit के प्रेम प्रसंग से लेकर मौत का ताना-बाना बुनने तक की जो कहानी सामने आई वह बड़ी ही खौफनाक निकली। उत्तर प्रदेश के जिला सुल्तानपुर के थाना कूंडेभार में आता है एक गांव धनजई। इसी गांव में सूर्यभान सिंह परिवार के साथ रहता था। उसके परिवार में पत्नी के अलावा तीन बेटे धर्मेंद्र, अरविंद और Samarjit थे। अरविंद और धर्मेंद्र शादीशुदा थे। दोनों भाई दिल्ली में ड्राइवर की नौकरी करते थे। Samarjit गांव में ही खेती किसानी करता था। वह खेती किसानी करता जरूर था, लेकिन उसे अच्छे कपड़े पहनने का शौक था। वह जवान तो था ही, इसलिए उसका मन ऐसा साथी पाने के लिए बेचैन था जिससे अपने मन की बात कह सके। इसी दौरान उसकी नजरें दीपा से दो चार हुईं। दीपा राम सनेही की 20 वर्षीय बेटी थी। दीपा तीखे नयन नक्श और गोल चेहरे वाली युवती थी। दीपा उसकी बिरादरी की नहीं थी, फिर भी उसका झुकाव उसकी तरफ हो गया। फिर दोनों के बीच बातों का सिलसिला ऐसा शुरू हुआ कि वे दोनों एक दूसरे के करीब आते गए। दोनों ही चढ़ती जवानी पर थे, इसलिए जल्दी ही उनके बीच शारीरिक संबंध बन गए। एक दूसरे को शरीर सौंपने के बाद उनकी सोच में इस कदर बदलाव आया कि उन्हें अपने प्यार के अलावा सब कुछ फीका लगने लगा। उन्हें ऐसा लग रहा था जैसे उनकी मंजिल यहीं तक है।
मौका मिलने पर दोनों खेतों में एक दूसरे से मिलते रहे। उनके प्यार को देखकर ऐसा लगता था जैसे भले ही उनके शरीर अलग अलग हों, लेकिन जान एक है। उन्होंने शादी करके अपनी अलग दुनिया बसाने तक की प्लानिंग कर लिया। घर वाले उनकी शादी करने के लिए तैयार हो सकेंगे, इसका विश्वास दोनों को नहीं था। इसकी वजह साफ थी कि दोनों की जाति अलग अलग थी और दूसरे दोनों एक ही गांव के थे। घर वाले तैयार हो या ना हो, उन्हें इस बात की फिक्र नहीं थी। वे जानते थे कि प्यार के रास्ते में तमाम तरह की बाधाएं आती हैं। सच्चे प्रेमी उन बाधाओं की कभी फिक्र नहीं करते हैं। वे परिवार और समाज के व्यंग्य बानों और उनके द्वारा खींची गई लक्ष्मण रेखा को लांघ कर अपने मुकाम तक पहुंचने की कोशिश करते हैं। Samarjit और दीपा भले ही सोच रहे थे कि उनका प्यार जमाने से छिपा हुआ है, लेकिन यह केवल उनका भ्रम था। हकीकत यह थी कि इस तरह के काम कोई चाहे कितना भी चोरी छिपे क्यों ना करे, लोगों को पता चल ही जाता है। Samarjit और दीपा के मामले में भी ऐसा ही हुआ। मोहल्ले के कुछ लोगों को उनके प्यार की खबर लग गई। फिर क्या था, मोहल्ले के लोगों से बात उड़ते उड़ते इन दोनों के घर वालों के कानों में भी पहुंच गई। Samarjit के पिता सूर्यभान सिंह ने बेटे को डांटा तो वहीं दूसरी तरफ दीपा के पिता राम सनेही ने भी दीपा पर पाबंदियां लगा दिया। उसे इस बात का डर था कि कहीं कोई ऐसी वैसी बात हो गई तो उसकी शादी करने में परेशानी होगी। कहते हैं कि प्यार पर जितनी बंदिशें लगाई जाती हैं वह और ज्यादा बढ़ता है, यानी बंदिशों से प्यार की डोर टूटने के बजाय और ज्यादा मजबूत हो जाती है। बेटी पर बंदिशें लगाने के पीछे राम सनेही की मंशा यही थी कि वह Samarjit को भूल जाएगी, लेकिन उसने इस बात की तरफ गौर नहीं किया कि घर वालों के सो जाने के बाद दीपा अभी भी Samarjit से फोन पर बात करती है। यानी भले ही उसकी अपने प्रेमी से मुलाकात नहीं हो पा रही थी, वह फोन पर दिल की बात उससे कर लेती थी। एक बार राम सनेही ने उसे रात को फोन पर बात करते देखा तो उसने उससे पूछा कि किससे बात कर रही है। तब दीपा ने साफ बता दिया कि वह Samarjit से बात कर रही है। इतना सुनते ही राम सनेही को गुस्सा आ गया और उसने उसकी पिटाई कर दिया। राम सनेही ने सोचा कि पिटाई से दीपा के मन में खौफ बैठ जाएगा, लेकिन इसका असर उल्टा हुआ। सन 2012 में दीपा Samarjit के साथ भाग गई। Samarjit प्रेमिका को लेकर हरिद्वार में अपने एक परिचित के यहाँ चला गया। तब राम सनेही ने थाना कुंडेभार में बेटी के गायब होने की सूचना दर्ज करा दिया। चूंकि गांव से Samarjit भी गायब था, इसलिए लोगों को यह बात समझते देर नहीं लगी कि दीपा Samarjit के संग ही भागी है।
तब राम सनेही ने गांव में पंचायत बुलाकर पंचों की मार्फत Samarjit के पिता सूर्यभान सिंह पर अपनी बेटी को ढूंढने का दबाव बनाया। आज भी उत्तर प्रदेश और हरियाणा के कुछ गांवों में पंचों की बातों का पालन किया जाता है। सामाजिक व्यवस्था बनाए रखने के लिए कई मामलों में पंचायतों के फैसले सही भी होते हैं। अपनी मान मर्यादा और सामाजिक दबाव को देखते हुए लोग पंचों की बात का पालन भी करते हैं। पंचायती फैसले के बाद सूर्यभान सिंह ने अपने स्तर से Samarjit और दीपा को तलाशना शुरू किया। बाद में उसे पता लगा कि Samarjit और दीपा हरिद्वार में हैं, तो वह उन दोनों को हरिद्वार से गांव ले आया। दोनों के घर वालों ने उन्हें फिर से समझाया। Samarjit और दीपा कुछ दिनों तक तो ठीक रहे, इसके बाद उन्होंने फिर से मिलना जुलना शुरू कर दिया। फिर वे दोनों अंबाला भाग गए। वहां पर Samarjit की बड़ी बहन रहती थी। Samarjit दीपा को लेकर बहन के यहाँ ही गया था। उसने भी उन दोनों को समझाया। उसने पिता को इसकी सूचना दे दिया। सूर्यभान सिंह इस बार भी उन दोनों को गांव ले आए। बेटी के बार बार भागने पर राम सनेही और उसके परिवार की खासी बदनामी हो रही थी। अब उसके पास एक ही रास्ता था कि उसकी शादी कर दी जाए। लिहाजा उसने उसकी फटाफट शादी करने का प्लान बनाया। वह उसके लिए लड़का देखने लगा। दीपा को जब पता चला कि घर वाले उसकी जल्द से जल्द शादी करने की फिराक में हैं, तो उसने आखिर अपनी मां से कह ही दिया कि वह Samarjit के अलावा किसी और से शादी नहीं करेगी। उसकी इस जिद पर मां ने उसकी पिटाई कर दिया। इसके बाद 27 फरवरी 2013 को दीपा और Samarjit तीसरी बार घर से भाग गए। इस बार Samarjit उसे दिल्ली ले गया। दक्षिण पूर्वी दिल्ली के पुल प्रहलादपुर गांव में Samarjit के भाई धर्मेंद्र और अरविंद रहते थे। वह उन्हीं के पास चला गया। बाद में Samarjit और दीपा ने मंदिर में शादी कर लिया। फिर उसी इलाके में कमरा लेकर पति पत्नी की तरह रहने लगे। पुल प्रहलादपुर में राम सनेही के कुछ परिचित भी रहते थे। उन्हीं के द्वारा उसे पता चला कि दीपा Samarjit के साथ दिल्ली में रह रही है। खबर मिलने के बावजूद भी राम सनेही ने उसे वहां से लाना जरूरी नहीं समझा। वह जानता था कि दीपा घर से दो बार भागी और दोनों बार उसे घर लाया गया था। जब वह घर रुकना ही नहीं चाहती तो उसे फिर से घर लाने से क्या फायदा। Samarjit के भाई अरविंद और धर्मेंद्र ड्राइवर थे, जबकि Samarjit को फिलहाल कोई काम नहीं मिल रहा था। उसकी गृहस्थी का खर्चा दोनों भाई उठा रहे थे। Samarjit भाइयों पर ज्यादा दिनों तक बोझ नहीं बनना चाहता था, इसलिए कुछ दिनों बाद ही एक जानकार की मार्फत ओखला फेज एक स्थित एक सिक्योरिटी कंपनी में नौकरी कर लिया। उसकी चिंता थोड़ी कम हो गई।
दोनों की गृहस्थी हंसी खुशी से चल रही थी। चूंकि Samarjit सिक्योरिटी गार्ड के रूप में काम कर रहा था, इसलिए कभी उसकी ड्यूटी नाइट की लगती थी तो कभी दिन की लगती थी। वह मन लगाकर नौकरी कर रहा था, जिस वजह से वह पत्नी की तरफ ज्यादा ध्यान नहीं दे पा रहा था। इसका नतीजा यह निकला कि पास में ही रहने वाले एक युवक से दीपा के नाजायज संबंध बन गए। Samarjit दीपा को जी जान से चाहता था, इसलिए उसे पत्नी पर विश्वास था, लेकिन उसे इस बात की भनक तक नहीं लगी कि उसके विश्वास को धता बताकर वह क्या गुल खिला रही है। कहते हैं कि कोई भी गलत काम ज्यादा दिनों तक छिपाया नहीं जा सकता। एक ना एक दिन किसी तरीके से वह लोगों के सामने आ ही जाता है। दीपा की आशिक मिजाजी भी एक दिन Samarjit के सामने आ गई। हुआ यह था कि एक बार Samarjit की रात की ड्यूटी लगी थी। वह शाम सात बजे ही घर से चला गया था। दीपा को पता था कि पति की ड्यूटी रात आठ बजे से सुबह आठ बजे तक की है। जब भी पति की रात की ड्यूटी होती थी, दीपा प्रेमी को रात दस बजे के करीब अपने कमरे पर बुला लेती थी। मौज मस्ती करने के बाद वह रात में ही चला जाता था। उस दिन भी उसने अपने प्रेमी को घर बुला लिया। रात ग्यारह बजे के करीब Samarjit की तबीयत अचानक खराब हो गई। ड्यूटी पर रहते वह आराम नहीं कर सकता था। वह चाहता था कि घर जाकर आराम करे, लेकिन उस समय घर जाने के लिए उसे कोई सवारी नहीं मिल रही थी, इसलिए उसने अपने एक दोस्त से घर छोड़ने को कहा। तब दोस्त अपनी मोटरसाइकिल से उसे उसके कमरे के बाहर छोड़ आया। Samarjit ने जब अपने कमरे का दरवाज़ा खटखटाया तो प्रेमी के साथ गुलछर्रे उड़ा रही दीपा दरवाजे की दस्तक सुनकर घबरा गई। उसके मन में विचार आया कि पता नहीं इतनी रात को कौन आ गया। प्रेमी को बेड के नीचे छिपने को कहकर उसने अपने कपड़े संभाले और बेमन से दरवाजे की तरफ बढ़ी। जैसे ही उसने दरवाज़ा खोला, सामने पति को देखकर वह चौंक कर बोली, तुम आज इतनी जल्दी कैसे आ गए? आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए ड्यूटी बीच में ही छोड़कर आ गया। Samarjit कमरे में घुसते हुए बोला। कमरे में बेड के नीचे दीपा का प्रेमी छिपा हुआ था। दीपा इस बात से डर रही थी कि कहीं आज उसकी पोल ना खुल जाए। Samarjit की तो तबीयत खराब थी। वह जैसे ही बेड पर लेटा, उसी समय बेड के नीचे से दीपा का प्रेमी निकलकर भाग खड़ा हुआ। अपने कमरे से किसी आदमी को निकलते देख Samarjit चौंका। वह उसकी सूरत नहीं देख पाया था।
Samarjit उस भागने वाले आदमी को भले ही नहीं जानता था, लेकिन उसे यह समझते देर नहीं लगी कि उसकी गैर मौजूदगी में यह आदमी कमरे में क्या कर रहा होगा। वह गुस्से में भर गया। उसने पत्नी से पूछा, यह कौन था और यहाँ क्यों आया था? पता नहीं कौन था। कहीं ऐसा तो नहीं कि वह चोर था। कोई सामान चुराकर तो नहीं ले गया, दीपा ने बात घुमाने की कोशिश करते हुए कहा और संदूक का ताला खोलकर अपना कीमती सामान तलाशने लगी। तभी Samarjit ने कहा, तुम मुझे बेवकूफ समझती हो क्या? मुझे पता है कि वह यहाँ क्यों आया था। उसे जो चीज चुरानी थी वह तुमने उसे खुद ही सौंप दिया। अब बेहतर यह है कि जो हुआ उसे भूल जाओ। आइंदा यह व्यक्ति यहाँ नहीं आना चाहिए और ना ही ऐसी बात मुझे सुनने को मिलनी चाहिए। पति की नसीहत से दीपा ने राहत की सांस लिया। Samarjit तबीयत खराब होने पर घर आराम करने आया था, लेकिन आराम करना भूलकर वह रात भर इसी बात को सोचता रहा कि जिस दीपा के लिए उसने अपना गांव छोड़ा, उसे पत्नी बनाया, उसी ने उसके साथ इतना बड़ा विश्वासघात क्यों किया। वह इस बात को अच्छी तरह जानता था कि जब कोई भी महिला एक बार देहरी लांघ जाती है तो उस पर विश्वास करना मूर्खता होती है। अगले दिन जब वह ड्यूटी पर गया तो वहां भी उसका मन नहीं लगा। उसके मन में यही बात घूम रही थी कि दीपा अपने यार के साथ गुलछर्रे उड़ा रही होगी। घर लौटने के बाद उसने अपने भाइयों अरविंद और धर्मेंद्र से दीपा के बारे में बात किया। यह बात उसने अपने मामा नरेंद्र को भी बताई। उन सभी ने फैसला किया कि ऐसी कुलच्छनी महिला की चौकीदारी कोई हर समय तो कर नहीं सकता, इसलिए उसे खत्म करना ही आखिरी रास्ता है। दीपा को खत्म करने का फैसला तो ले लिया, लेकिन अपना यह काम उसे कहाँ और कब करना है, इसकी उन्होंने योजना बनाई। काफी सोचने समझने के बाद उन्होंने तय किया कि दीपा को दिल्ली में मारना ठीक नहीं रहेगा, क्योंकि लाख कोशिशों के बाद भी वह दिल्ली पुलिस से बच नहीं पाएंगे। अपने जिला क्षेत्र में ले जाकर ठिकाने लगाना उन्हें उचित लगा। Samarjit को पता था कि दीपा सुल्तानपुर जाने के लिए आसानी से तैयार नहीं होगी। उसे झांसे में लेने के लिए उसने एक दिन कहा, दीपा, सुल्तानपुर के ही नगईपुर में मेरे मामा रहते हैं। उनके कोई बच्चा नहीं है और उनके पास जमीन जायदाद भी काफी है। उन्होंने हम दोनों को अपने यहाँ रहने के लिए बुलाया है। तुम्हें तो पता ही है कि दिल्ली में हम लोगों का गुजारा बड़ी मुश्किल से हो रहा है।
इसलिए मैं चाहता हूं कि हम लोग कुछ दिन मामा के घर पर रहें। पति की बात सुनकर दीपा ने भी सोचा कि जब उनकी कोई औलाद नहीं है तो उनके बाद सारी जायदाद पति की ही हो जाएगी, इसलिए उसने मामा के यहाँ रहने की हामी भर दिया। 23 दिसंबर 2013 को Samarjit दीपा को ट्रेन से सुल्तानपुर ले गया। उसके साथ दोनों भाई अरविंद और धर्मेंद्र भी थे। जब वे सुल्तानपुर स्टेशन पहुंचे, अंधेरा घिर चुका था। नगईपुर सुल्तानपुर स्टेशन से दूर था। नगईपुर गांव से पहले ही Samarjit के मामा नरेंद्र का आम का बाग था। प्लान के मुताबिक नरेंद्र उनका उसी बाग में पहले से ही इंतजार कर रहा था। बाग के किनारे पहुंचकर तीनों भाइयों ने दीपा की गला घोंटकर हत्या कर दिया और बाग में ही गड्ढा खोदकर लाश को दफना दिया। जिस गड्ढे में उन्होंने लाश दफन की थी, जल्दबाजी में वह ज्यादा गहरा नहीं खोदा गया था। नरेंद्र को इस बात का अंदेशा हो रहा था कि जंगली जानवर मिट्टी खोदकर लाश ना खाने लगें। ऐसा होने पर भेद खुलना लाजिमी था, इसलिए इसके दो दिनों बाद नरेंद्र रात में ही अकेला उस बाग में गया और वहां से 20-25 कदम दूर दूसरा गहरा गड्ढा खोदा। फिर पहले गड्ढे से दीपा की लाश निकालने के बाद उसने उसे उसी की शाल में गठरी की तरह बांध दिया। उस गठरी को उसने दूसरे गहरे गड्ढे में दफना कर उसके ऊपर आम का एक पेड़ लगा दिया ताकि किसी को कोई शक ना हो सके। दीपा को ठिकाने लगाने के बाद वे इस बात से निश्चिंत थे कि उनके अपराध की किसी को भनक नहीं लगेगी। यह जघन्य अपराध करने के बाद अरविंद और धर्मेंद्र पहले की ही तरह बंठन कर घूम रहे थे। उनको देखकर कोई अनुमान भी नहीं लगा सकता था कि उन्होंने हाल ही में कोई बड़ा अपराध किया है। गांव के ज्यादातर लोगों को पता था कि दीपा दिल्ली में Samarjit के साथ पत्नी की तरह रह रही है। जब उन्होंने Samarjit को गांव में अकेला देखा तो उन्होंने उससे दीपा के बारे में पूछा। जब दीपा के पिता राम सनेही को भी जानकारी मिली कि Samarjit के साथ दीपा गांव नहीं आई है तो उसने उससे बेटी के बारे में पूछा। तब Samarjit ने उसे झूठी बात बताई कि दीपा एक महीने पहले उससे झगड़ा करके दिल्ली से गांव जाने की बात कहकर आ गई थी। Samarjit की यह बात सुनकर राम सनेही घबरा गया था। फिर वह बेटी की छानबीन करने दिल्ली पहुंचा और बाद में दिल्ली के पुल प्रहलादपुर थाने में रिपोर्ट दर्ज करा दिया। इसके बाद ही पुलिस अभियुक्तों तक पहुंची। पुलिस ने Samarjit, अरविंद, धर्मेंद्र और मामा नरेंद्र को अपहरण कर हत्या और लाश छिपाने के जुर्म में गिरफ्तार कर 9 जनवरी 2013 को दिल्ली के साकेत न्यायालय में महानगर दंडाधिकारी पवन कुमार की कोर्ट में पेश किया, जहां से उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। न्यायालय ने चारों को उम्र कैद की सजा सुनाई। तीनों तिहाड़ जेल में बंद थे।
दिल्ली के तिहाड़ जेल में 12 साल से बंद कैदी Samarjit की इलाज के दौरान बृहस्पतिवार 24 अक्टूबर 2024 को देर शाम मौत हो गई। तिहाड़ जेल में Samarjit Singh की अचानक तबीयत खराब हो गई थी, जहां इलाज के दौरान देर शाम मौत हो गई। बताया जा रहा है कि Samarjit डेंगू से पीड़ित था। कहानी को लास्ट तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसी ही अपराध की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल Crime Ki Kahani को Subscribe कर लीजिए। कहानी को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।